है अब्रिवरीवां वालकम टू और नीव तॉपिक आजका जो टॉपिक है वो है एमर्जनसी एक्शन प्लान हम कैसे क्रियेट करेंगे एमर्जनसी एक्शन प्लान के बारे में बताया गया इसको बोला जाता है EAP, ठीक है, इसका short form हो गया EAP, अब emergency action plan हम क्यों बनाते हैं, देखिए जब हम emergency team बनाते हैं, तो हम उसको एक action plan भी तो देंगे न, कि जब कोई भी accident होता है, या कोई भी emergency आती है, तो आपको किस तरीके से अपने actions लेने हैं, उसके बारे में इसमें बताय जाया गया है, ठीक है, तो जो emergency action plan रहता है, उसको हम prepare जब करते हैं, तो हम पूरा एक checklist maintain करते हैं, उसके अंदर सारी चीज़े आती है, कि क्या हमारे पास ये चीज़ है, क्या हमारी preparedness में ये चीज़ आ रही है, इस तरीके से, ठीक है, तो emergency action plan का एक बहुत important role रहता है हमारी safety site पे, हमारी working site पे, working place पे, organization में बहुत जादा, ठीक है, क्योंकि देखिए, कहीं भी कोई भी office हो, या कोई भी institute हो, या कोई भी industry हो, कोई भी जगा हो, malls हो, cinema halls हो, जो भी हो, वहाँ सब ही जगाए के emergency planning तयार की जाती है, emergency action plan उसके under ही आता है, ठीक है, अब emergency team जब हम तयार करेंगे, तो emergency team को हम training देंगे, सारी चीज़ें उसे बताएंगे, कि इस तरीके से ये वाला काम होना है, इस तरीके से ये, तो एक action plan भी तो हमें generate करना होगा जिससे कि उन लोग को भी पता रह सके, कि हमें action plan जो हमें दिया गया हमको उसके according ही सारी चीज़ें करनी है, ठीक ह तो action plan का काम क्या हुआ, उसको guide करना, उसके बारे में information होना, इन सब के बारे में, ठीक है, तो ये हमारी कुछ preparedness रहती है, कि हम क्या कर, हमें क्या करना चाहिए, ठीक है, तो सबसे पहले हमें अपने session का, जो भी इसके लिए action plan के लिए हम क्या करेंगे, पहले एक meeting बिठाएं एक training provide करेंगे, तो आपको ये पता होना चाहिए, कि आपका उस session का in charge कौन है, ठीक है, उसके बाद training में हम क्या सिखाएंगे, हम ये बताएंगे, कि सारे fire exits कि धर है, क्योंकि सबसे ज़्यादा important चीज़ों रहती है, fire exits के बारे में पता, fire exits के बारे में पता होना चाहिए, स fire exits तो पता होना चाहिए, तो ये हमरे क्या होता है, emergency planning के अंदर ये हो गया, emergency planning के अंदर क्या हो गया, जब आपने planning करी तो उसके अंदर आगए, आपके fire exits कहां कहां देने है, और जब आप action plan बनाएंगे, तब ये हो, ये, जब training देंगे, तब सभी कौवेर ने सुने चीए आपके कहां कहां वो exit plan है, ठीक है, और आपको building कैसे और कहां से remove करनी है, कहां से उसको खाली करनी है, leave करनी है building को, ठीक है, उसके बाद next जो कहते हैं, वो ये है, आपको जब पता है कि आपका in charge जो भी है, फिर उसके बाद आपको सारी fire safety और policies के बारे में उन्हें aware करना है ठीक है, और सारे actions के बारे में, कौन-कौन सा action जरूरी है, वो सारे actions के बारे में आपको information होनी चाहिए, ठीक है, उसके बाद emergency evacuation plan पता होना चाहिए, evacuate करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़े चाहिए, क्या-क्या जगाओं पे जाना है, आपको कौन सा assembly point पहुँचना है, आपको ये सारी चीज़े, ठीक है, अब क्या होता है, जैसे कि आपको नहीं पता, तो आप किसी से पूछ ले, कि यहां का person कौन है, जो यहां का in charge है, यहां की emergency evacuation plan क्या है, ठीक है, नहीं पता, तो जब भी आप training कर रहे होते हैं, उस समय पे आपको ये सारी चीज़े बता द फैर alarms वगेरा, वो सारी चीज़े, मतलब working condition में रखना होता है, ऐसा नहीं हो, कि आपके जो फैर alarms हैं, जो भी heat detectors वगेरा हैं, वो सभी बंद पड़े हो, बंद होंगे, तो आप कैसे inform कर पाएंगे, कि यहां आग लगी होई है, ठीक है, तो इस चीज़ पे भी ध्यान रखन हैं, आपको, कि आग लगी है, तो आप shout करें, immediately shouting शुरू कर दें, fire fire करके, आग लगी है, ठीक है, आपको, मतलब जो भी आग लग रही है, तो आपको कोई risk, मतलब risk लेनी की जरुद नहीं है, बस आपको क्या करना है, आपको equipment जो भी provided हैं, आपके workplace पे, वो equipment यूज करने है हैं, अब आपको equipment कौन से यूज करने हैं, यह आपको सारे training बताया जाएंगे, ठीक है, A class fire है, B class fire है, C class fire है, D class fire है, उसके हिसाब से आप equipment यूज करेंगे, ठीक है, एक्स्टिंग्यूशर यूज करेंगे, ठीक है, अब equipment के अंदर क्या है, अब देखिए, आपको जैसे की आग लगी हुई है, emergency action plan आपने बनाया, तो उसमें आपको training ये भी दी गई होगी होगी, कि आपको कैसे बुजाना है, तो आपको बुजाने के लिए सबसे पहले, आपको किस mode से लगी है, वो आपको पता हो नच्छी, उसके बाद आप equipment उस पे यूज कर सकते हैं, यानि कि कोशिश करें, कि आप उसे बुजा सकें, जो भी आपके पास equipment या extinguisher रखे हो हैं, नहीं बुज़ती है, तो आप उस बिल्डिंग को उस बिल्डिंग को छोड़ने के जल से जल कोशिश करें, और ये भी पता कर लें, कि कोई भी एक बंदा उसमें छूटा तो नहीं है, और उस बिल्डिंग का दर्वाजा बंद कर दें, इस तरीके से हमारे action plan के अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं, नेक्स्ट उसके बाद क्या होता है, जब भी पता चल जाता है कि आग लगी हुई है, तो आप सब लोग क्या करें, जो भी जैसे किसी work industry में लगी हुई है, या फि फिर देखें कि कितनी आग है, क्या है, कितने लोग अंदर फसे हैं, या सब आग है, कोशिश यही रहे कि सब ही लोग आग लगना शुरू हो, तब ही वो निकल जाएं वहां से, ठीक है, अदर्वाइस अगर आग एक बर बढ़ना शुरू होती है, तो उसको काबू में लेन बहुत ही टॉफ रहता है, ठीक है, और कोशिश करें, प्यूपल जो भी अंदर फसे हैं, उनको इनकारेज करें, उनको बोलें कि आप बिल्डिंग से बहार निकल लिए और असेम्ली पॉइंट पर सब क्यादर हो जाएं, ठीक है, उसके बाद असेम्ली पॉइंट पर लेना है, कि आग सच में तो थी ना, इस सारे असेम्ली पॉइंट पर आने के बाद आप फायर प्रिकेट चेक कर लेंगे, और अपने पास के फायर प्रिकेट को जल्दी से बुलाके, वहां के आग जो हो बुजना शुरू कर वाएंगे, ठीक है, सब भी कमिटी मेंबर को इ सारे में मैंने आपको बता है, इसको शॉट में ई-ए-पी भी बोलते हैं, एमर्जेंसी एक्शन प्लान जो है, वह इसलिए बनाया गया है, कि आपको कि जब आग लगती है, तो बहुत ही जादे मुश्किल हो जाती है, क्योंकि सब लोग घबरा जाते हैं, कि हुआ क्या है तो इस साब से जब ए-मर्जेंसी टीम जो रहती है, वह सारी चीश समभाल तो लेती है, पर ए-मर्जेंसी एक्शन प्लान के बारे में वह आपको इसलिए ऑवर कराती है, तकि कुछ लोग जो उतने चीज़ों को नहीं जानते हैं, जो टीप में नहीं जानते हैं, वह अट अपनी जान पचा के बाहर तो निकले, बाकि एमर्जेंसी टीम जो रहती है, वो तो जैसे आग लेगी है, तो उस पर काबू पाही लेगी, बाकि सारी चीज़े भी हैंडल करी लेगी, पर हम जैसे जो लोग हैं, जो और एम्प्लॉईज हैं, वो अंदर हैं, फस गए हैं, तो वो लोग कैसे बाहर निकले, कहां पहुँचें, कौन से एक्जिट डोर हैं, कितने टाइम में निकलना हैं, क्या यूज करना हैं, क्या नहीं, यह सारी हम ट्रेनिंग उनको इसलिए दी जाती है, ताकि यह एक्शन प्लैन जो है, वो ले सकें, एमर्जेंसी एक्शन प्लैन क के बारे में बताया, so thank you.